2024 के लोकसभा चुनाव का ये Mandate ऐसा है जिसको समझना मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। ये अनएक्सपेक्टेड है क्योंकि हम सब लोग एक ओपिनियन बना के बैठे थे, एक उम्मीद लगा के बैठे थे अपने पूर्वाग्रहों के मुताबिक कि ये Mandate ऐसा आएगा या वैसा आएगा। Mandate का मतलब समझिए, बड़ा सिंपल है कि एक सरकार जो 10 साल से पावर में थी उसको रूल करने के लिए दोबारा मौका दिया है पब्लिक ने। मेजॉरिटी जो है, संविधान जो है इस देश का, जिस कानून से हम संसद को चलाते हैं, देश को चलाते हैं, उसका एक सिंपल रूल है कि एक पार्टी या गठबंधन किसको मेजॉरिटी मिल रही है, वो मेजॉरिटी एनडीए को मिली है। जाहिर है कि एनडीए के नंबर कम हुए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो हार गई है। तो कोल्ड लॉजिक लगाइए, ऑब्जेक्टिव फैक्ट देखिए कि नरेंद्र मोदी लेड BJP और एनडीए को तीसरी बार मौका दिया गया है, पब्लिक ने जनादेश दिया है कि आप गवर्न करिए। कंटिन्यूटी का मैसेज है इसमें, कंटिन्यूटी का Mandate है। अपोजिशन को उम्मीद से ज्यादा कामयाबी मिली है। यही वजह है कि इसके ठीक पहले जब उसने एग्जिट पोल देखे तो शोर मचाना शुरू किया और चुनाव के Mandate को डीलेजिटिमाइज करने का एक माहौल सा बनाया। लेकिन अब सब शांत हैं, किसी को कोई ईवीएम से कंप्लेन नहीं है, क्योंकि विपक्ष को भी बहुत सफलता मिली है इसमें। लेकिन ये सफलता पब्लिक ने दी है उनको, पब्लिक ने तय किया है कि वो क्या ओपिनियन रखते हैं और क्या चाहते हैं। तो पब्लिक क्या चाहती है? पब्लिक एक संतुलन चाहती है। पब्लिक ने सेंट्रिस्ट पॉलिटिक्स का रास्ता चुनने के लिए पॉलिटिकल पार्टी को जो रूल करेगी उसको मैसेज दिया है। बड़ा सिंपल मैसेज है ये, बड़ा सिंपल Mandate है, लेकिन ये Mandate हिस्टोरिक सिर्फ इसलिए है क्योंकि तीसरी बार मौका मिला है BJP को और एनडीए को रूल करने के लिए। अब आइए इस बात पे कि क्या BJP ने यह भांपा था कि शायद तीसरी बार की इनकम्बेंसी है, 10 साल की इनकम्बेंसी है, मुश्किल हो सकती है, इसीलिए बिल्कुल आखिरी दौर में उसने कितनी सफाई से अपने नए गठजोड़ के सहयोगी चुने। नीतीश कुमार को लाना, चंद्रबाबू नायडू को लाना और एच डी देवेगौड़ा की पार्टी को लाना इसका सबूत देता है। BJP की एक दूसरी सफलता देखिए कि उड़ीसा उनके लिए ग्रीन फील्ड स्टेट था, पहली बार बड़े पैमाने पर वहां प्रवेश करना चाहते थे और वहां उड़ीसा के राज्य को अब रूल करने का उनको मौका मिल गया है। और BJP चूंकि आंध्र प्रदेश में नायडू के साथ थी तो वहां भी अब वो कोलिशन पार्टनर के तौर पर एक राज्य में और रूलिंग पोजीशन में आ गई है। इसीलिए ये Mandate कंटिन्यूटी का है, ये Mandate विपक्ष को रूल करने का नहीं है। क्या विपक्ष के पास इतने नंबर हैं कि वो कल को दावा करे राष्ट्रपति के पास जा करके कि वो सरकार बनाना चाहते हैं? इस बीच ये नंबर ऐसे हैं जिसमें कि हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि पब्लिक क्या कह रही है। तो चर्चा ये चल रही है कि अब ये एलाई छोड़ देगा या वो एलाई छोड़ देगा तो क्या होने वाला है। हमारा मोटा मोटा अनुमान है कि जो एलाई इस वक्त एनडीए के साथ हैं वो BJP को और एनडीए को छोड़ेंगे नहीं, वो उसके साथ रहेंगे। इसलिए Congress party led INDIA alliance जो है उसके पास कोई ऐसा मौका या आधार नहीं है कि वो कह सके कि उसको Mandate मिला हुआ है।
100 सीटों के आसपास अगर Congress पार्टी को मिलता है और वहीं पर BJP को 240 के आसपास मिलता है, तो सबसे बड़ी पार्टी कौन है और सबसे बड़ा अलायंस किसके पास है, ये क्लैरिटी रखनी चाहिए। अब आते हैं आखिरी बात पर कि इस Mandate को अब किस तरह से पढ़े BJP. वो Mandate बड़ा साफ है कि आपने बहुत मेहनत की है, बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन हमको ऐसा लगता है कि हमारी जो एस्पिरेशन है और आपने जो किया है परफॉर्मेंस में गैप है, इसीलिए हम आपको एक लिमिटेड Mandate दे रहे हैं और अब आप गवर्न करके दिखाइए। चूँकि ये तीसरा कार्यकाल है तो बहुत अच्छे से पता है BJP को और एनडीए को कि अब परफॉर्मेंस के पैरामीटर बदलने पड़ेंगे और वहाँ पर हमको लगता है कि जो पॉलिसी की कंटिन्यूटी है वो रहेगी और हाई ग्रोथ का रास्ता चुनना पड़ेगा जो नौकरियां क्रिएट करें। और तीसरी बात, जो आखिरी बात है हमारी, कि जब हम कहते हैं कास्ट की पॉलिटिक्स चलती है, रिलीजन की चलती है, सोशल रियलिटीज़ बड़ी साफ हैं। गरीबों ने, जिनको हम कहते हैं कि आप लोअर कास्ट हैं, ओबीसी हैं, शेड्यूल्ड कास्ट हैं, दलित हैं, उन लोगों ने कहा है कि हमको हमारा उत्थान भी चाहिए और हमको पावर में प्रतीकात्मक नहीं असली शेयर भी चाहिए। ये मैसेज यूपी से आया है। आप लब्बोलुआब ये देखिए कि पूरा जो Mandate है उसमें अगर एक यूपी इस लाइन को बिल्कुल तोड़ करके अलग हो गया, यूपी टर्न हो गया, वरना ये Mandate कुछ और हो सकता था। यूपी को बाहर निकाल दें तो आप पाएंगे कि ये Mandate कंटिन्यूटी का है, एक स्ट्रांग और स्थिर और एक कंटिन्यूटी वाली सरकार चलाने का है जो नरेंद्र मोदी को मिला है।